भाई देखिए, अगर आप भी कोरोना का वैक्सीन लगवाए होंगे, यानी कि covid19 का वैक्सीन लगवाए होंगे कोरोना वायरस का, तो आपने ज़रूर ये सुना होगा कि किसी को कोवैक्सीन लगता है और किसी को कोविशील्ड लगता है, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कौन सा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा और कौन सा वैक्सीन आपको लगवाना चाहिए और इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, यानी कि पूरी जानकारी हम आपको अच्छे तरीके से इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो वीडियो को आप कंप्लीट जरूर देखेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, अभी तक तो फिलहाल जो देश है उसमें तीन वैक्सीन का उपयोग हो रहा है, यानी कि इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। सबसे पहले आपका कोविशील्ड, कोवैक्सीन और उसके बाद से स्पुतनिक वी इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि ये तीनों वैक्सीन का इस्तेमाल किया जा रहा है। और भारत की हम लोग बात करें तो सबसे ज़्यादा इसमें कोविशील्ड और आपका कोवैक्सीन इस्तेमाल किया जा रहा है। तो हम आपको अमर उजाला के न्यूज़पेपर के हिसाब से बताएंगे कि इन दोनों में क्या डिफरेंट है और इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, आपको कौन सा वैक्सीन लगवाना चाहिए। तो आइए यहाँ पर अमर उजाला के न्यूज़पेपर के हिसाब से हम आपको बता देते हैं। तो इसमें दे रखा है कि कोवैक्सीन की क्या खासियत है, ठीक है, यानी कि जो कोवैक्सीन होता है उसकी खासियत क्या है। तो इसमें दे रखा है कि कोवैक्सीन इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है जिससे बीमारी पैदा करने वाले वायरस को निष्क्रिय करके बनाया गया है, यानी कि इससे संक्रमण नहीं हो सकता है। जब इस वैक्सीन को इंजेक्शन के जरिए शरीर में डाला जाता है तो यह प्रतिरक्षा तंत्र को तैयार करता है और उसके बाद से असली वायरस को पहचानने और संक्रमण होने पर उसे लड़कर खत्म कर देता है, यानी कि जो आपका कोवैक्सीन होता है इसकी खासियत होती है, ठीक है। तो Covishield vaccine की क्या खासियत होती है, तो इसमें क्या है कि इस वैक्सीन का विकास चिंपांजी में सर्दी पैदा करने वाले सामान्य वायरस यानी कि एडेनो वायरस के कमजोर संस्करण से किया गया है। हालांकि जब शरीर में इंजेक्शन के जरिए डाला जाता है तो यह बीमारी पैदा नहीं करता है, बल्कि प्रतिरक्षा तंत्र को कोरोना वायरस के खिलाफ एंटीबॉडी बनाने के लिए प्रेरित करता है। ठीक है, अब इसमें दे रखा है कि आपका जो कोविशील्ड और कोवैक्सीन होता है वो प्रभावकारिता क्या है उसकी होती है। तो इसमें दे रखा है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इसके हिसाब से कोविशील्ड की प्रभावकारिता सेवेंटी फीसदी यानी कि सत्तर फीसदी होती है, जिसे दूसरी डोज लेने के साथ नब्बे फीसदी तक बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। वहीं कोवैक्सीन की प्रभावकारिता कोविशील्ड से थोड़ी ज़्यादा यानी कि अठहत्तर फीसदी होती है। कोरोना के नए वेरिएंट पर भी इन दोनों वैक्सीन को प्रभावी बताया गया है। अब इसमें कह रहा है कि कोवैक्सीन से ज़्यादा कोविशील्ड में बनी एंटीबॉडी, ठीक है। जून महीने में मेडिक्यूसिक नामक प्री प्रिंट पत्रिका में एक स्टडी प्रकाशित हुई थी, जिसमें दावा किया गया था कि कोवैक्सीन का टीका लेने वाले लोगों की तुलना में कोविशील्ड का टीका लेने वाले एंटीबॉडी का स्तर अधिक था। दो समूह में बांटे गए कुल पाँच सौ पंद्रह स्वास्थ्य कर्मचारियों पर किए गए अध्ययन के दौरान पर यह पाया गया कि दोनों की दोनों ही समूह में करीब पचानवे फीसदी तक कर्मचारियों में एंटीबॉडी विकसित हुई है और कोविशील्ड लेने वालों में यह अट्ठानवे फीसदी और कोविशील्ड लेने वाले कोवैक्सीन लेने वालों में अस्सी फीसदी हुई है, ठीक है। विशेषज्ञ कहते हैं कि भले ही इन दोनों कोवैक्सीन दोनों वैक्सीन में एंटीबॉडी बने बनने का स्तर अलग अलग हो, लेकिन दोनों ही प्रभावी वैक्सीन है, ठीक है। तो ये जो आपका कोवैक्सीन है और Covishield होता है उसमें डिफरेंट हो गया। अब यहाँ पर दे रखा है कि दोनों वैक्सीन के साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकते हैं, यानी कि जो आपका साइड इफेक्ट है वो क्या क्या हो सकता है। तो इसमें दे रखा है कि विशेषज्ञ कहते हैं कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों के ही साइड इफेक्ट लगभग एक ही जैसे हैं, यानी कि समान होते हैं, ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है, ठीक है। इन साइड इफेक्ट में इंजेक्शन वाली जगह पर दर्द और सूजन, हल्का बुखार, सिर दर्द, हाथ पैर में दर्द जैसी समस्याएं शामिल होती है। हालांकि इन साइड इफेक्ट से घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये समस्याएं एक से दो दिन रहती है और अपने आप चली जाती है, ठीक है। लेकिन अगर ज़्यादा दिक्कत होती है तो डॉक्टर से मिलकर दवाइयाँ ले लें। यानी कि जो आपका ये साइड इफेक्ट कोविशील्ड और कोवैक्सीन होते हैं होते हैं और थोड़ा सा उसमें अंतर मतलब अंतर रहता है, ठीक है। और आप लोग को परेशान होने की जरूरत नहीं है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप डॉक्टर से मिल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें दे रखा है कि नोट आप पहले देख लीजिए, डॉक्टर प्रवेश मालिक एक फिजिशियन है और वर्तमान यानी कि इनके द्वारा ये सारा जो डाटा है वो बताया गया है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर कर जरूर जाइएगा। तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।